हलो स्टूरेंट्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अडर247 जो कि आपका ये ओनलाइन स्कूल है मैं आप सभी को यहां पे वेलकम करती हूं और जैसा कि आप देख सकते हैं पीछे लेका है ncrt question answers poem कौन से है हमारी a tiger in the zoo और यह है class 10th के बच्चों के लिए उसके पहले मेरी आप सभी से एक humble request है कि आप हमारे videos को please like कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए अगर आप हमारे videos को like और share और subscribe करते रहेंगे जिनको भी जरुवत है आपको लगता है आपके जो दोस्त है उनको इन videos की जरुवत है या cousins है neighbors है जिनको भी जरुवत है please feel free to tell them कि हम यहां पर videos हमारे available करवाते हैं ठीक है तो चलिए हम चलते हैं हमारे first question के उपर चले ही first question के उपर अगर आप लोग ready है तो क्योंकि हमें question by question यहां पर आपको answer बताना है मैं आपको question display भी करूंगे साथ में और उसका answer भी बहुत सरे answers हैं जो की general answers होते हैं तो आप उसके accordingly यहां पर देख सकते हैं और अगर आपको लगता है नहीं हमारी माम ने तो यह लिखवाया है तो ऐसा कुछ नहीं है कि एक poetry की बहुत सरी meaning निकलते हैं बट यह की answer में जिस तरह से उसको लिखा गया है वो कही न कहीं थोड़ा बहुत अलग हो सकता है इसे जादा और कोई उसमें फरक नहीं पड़ेगा ठीक है तो चलिए हम प्लीज first slide display करेंगे यहां पे हमारे NCRT questions read the poem again we have read it many times so आपकी पास प्लीज उसमें से भी यह फिर से poem देख सकते हैं and work in pairs or groups to do the following tasks अब इसे कुछ टास्क है वो आपको करने है group में find the words that describe the movements and actions of the tiger in the cage and in the wild arrange them in two columns ठीक है हमें arrange करने है first or second column में उसके movement of tiger के कि एक तो वो forest मे रह रह रहा है वो secondly हमें कैसे बताना है कि वो कैसे cage के अंदर रह रह रहा है हमें दोनों जगों को अच्छे से describe करके बताना है next slide के जाएंगे हम now movements of the action of the tiger movements and the action of the tiger in the wild so stalking and lurking अगर वो हाँ पे cage में है तो वो stalk कर रहा है दा से उदर देख रहा है और वो हाँ wild forest के अंदर है so is lurking मतला वो freely he is moving यहां पे जो है वो stepping on pets on the velvet quiet धीरे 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 वो चल रहा अपने पैरों पे वहां पे वो क्या कर रहा है sliding moving on its own path वो अपने वे में चले जा रहा है उसको कुछ और जरुरत नहीं है ignoring cage के अंदर वो ignore कर रहा है जितने भी लोग आ रहे हैं as a entertainment purpose tiger को देखना चाह रहे है कि देखो तुम मुझे देखो जो लोग चाते कि हम उसको tiger actually notice कर रहे उनको ऐसा कुछ नहीं है tiger के पास he is totally ignoring all of them in the wild he is snarling hears hearing bearing stairs stare करता लोगों को जाता तर लोग उसको परिशान करते हैं और वहां पर जगर वह फॉरिस्ट में तो लोग उससे डर रहे हैं तो इस इंटाइले की जंगल में actually वह अपना राजा है वह अपने हिसाब से रह रहा है क्योंकि वह क्या है उसका घर है पर अगर वह घर के बाहर कहीं रह रहा है तो वह बहुत ही ऐसे रह रहा है कि जहां पर उसको चाड़ दिवारी के अंदर केज के अंदर बंद कर दिया गया है बुरी तरह से और वहां से वह बहार नहीं निकल पा रहा है ठीक है तो इन वर्ट के थ्रू हमने डिस्क्राइब किया है नेक्स क्वेस्टिन चलिए, find the words, find out the words that describe the two places and arrange them in the column now try to share, ये second party है आपके first question का, okay and now try to share ideas about how the poet uses words and images to contrast the two situations basically हमें क्या करना है, हमने क्या किया है, हमने words को find out किया है हमने words को arrange किया है, in two different columns अब उनके जो ideas है, उनको हम actually बताना है कि कैसे वो cage में था उसकी क्या thought process था, वो wild, as in वो forest में है तो उसका क्या thought process है so he was in cage, places in the cage, cage है, concrete cell, behind bars, the length of his cage wild में, long grasses, near the waterhole, around houses, at the jungles, edge all right, so these are clear, specifically arranged किया है, हमने two columns के अंदर need to describe the two places, we have described the two places, एक जगा जो forest है उसका घर है और एक जो cage है, जहां पर उसको जान पूच के चार दिवारी के अंदर बंद करके रखा गया है, ठीक है, slide टाइंगे है, हम हम, please remove करेंगे तो आज अभी ही के जो हमारे session था, उसके अंदर हमने question 1 के दो parts solve किये, first part and second part, first part में हमने words describe किये, उसके emotions, उसकी feelings को, second part में हमने दोनों places को कही ना कहीं describe किया है, समझाया आप लोगों को, हमने बहुत easily, simplest method में आपको यहां पर उसका answer बताया है, अब जो हमारे coming videos होंगे, उसमें question number 2 और question number 3 का आपको answer यहां पर जरूर से मिलेगा, alright, so thank you for watching today's class, हमारे videos को like, share और subscribe करना मत भूलिये, मैं second answer के साथ coming video जो next आएगा, उसमें जरूर से आपको मिलती हूँ, thank you for watching Ada247 School, have a good day, thank you झापको